नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। अचानक पीला कछुआ दिखा है। ये दिखा है Rajsthan के Dausa city में और उधर नेपाल में, जिसको लेकर के लोगों में काफ़ी उत्सुकता है। नेपाल में तो उसे विष्णु का अवतार कहा जा रहा है और तरह-तरह के उसको लेकर के चर्चाएं हैं। लेकिन जो Dausa में, Rajsthan के Dausa में मिला है, वो भारतीय फ्लैपसेल कछुए के रूप में उसकी पहचान की गई है। और बताया ये है वन विभाग ने कि पाकिस्तान, श्रीलंका, भारत, नेपाल, बांग्लादेश और म्यांमार में दुर्लभ प्रजाति के कछुए पाए जाते हैं और ये कछुआ उसी दुर्लभ प्रजाति का है। ये जो जानकारी मिली है उसके मुताबिक Dausa शहर के बजरंग मैदान स्थित कॉलोनी में ये दिखाई दिया था। खाली जगह पे अक्सर पानी एकत्रित होता रहता है, वहीं पे ये दिखा। फिर कॉलोनी के लोगों में उसे पाने के लिए होड़ मच गई, झगड़ा होने लगा। फिर वन विभाग को किसी ने सूचित कर दिया, वन विभाग की टीम आई, उसे रेस्क्यू करके बाहर निकाला। Dausa से पहले बताया जा रहा है कि Balasore में, उड़ीसा के Balasore में पीले रंग का कछुआ दिखाई दिया था। वन विभाग के अधिकारियों का कहना है कि हमने भी पहली बार ही ऐसा कछुआ देखा है। नेपाल के धनुषा जिले के धनुषधाम नगर निगम इलाके में पाया गया पीले रंग के कछुआ को Mithila Wildlife Trust ने भारतीय फ्लैप कछुए के रूप में पहचान की है। और जो वन्य जीव विशेषज्ञ Kamal Devkota हैं, उनका कहना है कि इस कछुए का नेपाल में धार्मिक और सांस्कृतिक महत्व है। वो ये भी कह रहे हैं कि हिंदू मान्यता के अनुसार कछुए का ऊपरी खोल आकाश और निचली खोल को पृथ्वी माना जाता है। जानकारों का कहना है कि नेपाल में सुनहरे रंग का कछुआ पहली बार दिखा है। दुनिया भर में इस तरह के सिर्फ पाँच ही कछुए मिले हैं। यह एक असामान्य खोज है। और जो वन विशेषज्ञ, वन्य जीव विशेषज्ञ Kamal Devkota है, वो फिर कह रहे हैं कि जेनेटिक्स से पैदा हुई परिस्थितियों का प्रकृति पे बुरा असर पड़ता है, बावजूद इसके यह जीव हम सबके लिए बेशकीमती हैं। वहीं कुछ विशेषज्ञों का यह भी कहना है कि जीन्स में बदलाव की वजह से कछुए का रंग सुनहरा हुआ है। इसे क्रोमैटिक ल्यूसिज्म कहा, कहा जाता है। इसकी वजह से पशुओं के चमड़े का रंग या तो सफ़ेद या मध्यम पड़ जाता है। तो ये है इस कछुए की, पीले रंग के कछुए की कहानी। लेकिन नेपाल में लोग ये भी बताया जा रहा है कि पूजा पाठ करने लगे हैं। आप तस्वीरों में देखेंगे कि किस तरीके से पूजा पाठ कर रहे हैं। खैर, ये उनकी अपनी मान्यता है, बट इतना तय है कि ये पीले रंग का कछुआ, जो आप गोल्डन कलर भी कह सकते हैं, ये दुर्लभ प्रजाति का है। और जो वन्य जीव विशेषज्ञ हैं वो इस बात को मान रहे हैं कि जहाँ तहाँ पूरी दुनिया में पांच ही इस तरह के कछुए अभी तक मिले हैं, इसलिए उनके लिए भी रिसर्च और आश्चर्य का ये विषय है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना।